दोस्तों, मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। ये स्टोरी है एक अमीर व्यापारी की, जिसका नाम था भंगारी लाल। भंगारी लाल अपनी दो बातों के लिए बहुत फ़ेमस था। एक तो ऑब्वियसली अपनी दौलत के लिए, लेकिन दूसरा जिस बात के लिए वो फ़ेमस था, वो थी उसकी कंजूसी। उसकी एक्सट्रीम कंजूसी का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हो कि वो सुबह जॉगिंग करने की बजाय रात को जॉगिंग करता था, ताकि कोई उससे पैसे उधार न मांग ले। तो हमेशा की तरह एक दिन भंगारी लाल अपने घर से रात को जॉगिंग के लिए निकला और जैसे ही वो अपने घर से थोड़ी दूर पहुँचा तो वहाँ उसे लूटने की फिराक में बैठे कुछ लुटेरों ने घेर लिया, जिनमें से एक लुटेरा उसके गले पर चाकू रखता है और उसे धमकाने लगता है कि तेरे पास जितने भी पैसे हैं, चुपचाप हमें दे दे, नहीं तो तेरी खैर नहीं। अब ऐसे में आपको क्या लगता है कि भंगारी लाल जैसा कंजूस आदमी उन लुटेरों को पैसे दे देगा या फिर नहीं? अगर आपका जवाब है हाँ तो आप एकदम सही हो। भंगारी लाल ने बिना कुछ ज़्यादा सोचे अपनी पॉकेट में हाथ डाला और जितने भी पैसे उसके वॉलेट में थे, उसने सारे के सारे उन लुटेरों को दे दिए और लुटेरों से पीछा छुड़ा के चैन की सांस ली। तो दोस्तों moral of the story is कि चाहे कोई इंसान कितना भी कंजूस क्यों ना हो, उसे पैसों से चाहे कितना भी लगाव हो, लेकिन जब बात आती है पैसे और लाइफ में से किसी एक चीज़ को चूज़ करने की तो एक एक्सट्रीम कंजूस इंसान भी बिना सेकंड थॉट के लाइफ को ही चूज़ करता है, क्योंकि पैसों की वैल्यू तभी तक है जब तक कि हमारी लाइफ है। लेकिन दुख की बात तो यह है कि हम में से ज़्यादातर लोग इस प्रिंसिपल को डेली लाइफ में यूज़ नहीं करते। यानी कि हम दिन रात अंधों की तरह मेहनत करते हैं सेक्रीफाइसेस करते हैं, अपने फैमिली और रिलेशंस को भी नजरअंदाज करते हैं और हेल्थ से भी कॉम्प्रोमाइज करते हैं। यानी कि आप कह सकते हो कि लाइफ से खिलवाड़ करते हैं सिर्फ़ और सिर्फ़ चंद पैसे कमाने के लिए। और जब कुछ पैसे हमारे पास आ जाते हैं तो हम उनका इस्तेमाल भी कुछ इस तरीके से करते हैं कि बाद में जाके हमारे हाथ पछतावे के अलावा कुछ नहीं लगता। जैसे कि हम उन चीज़ों पे पैसे स्पेंड करते हैं जिनसे हमें टेम्परेरली खुशी मिलती है। फॉर एग्ज़ाम्पल महँगे कपड़े, बड़ी गाड़ी और लेटेस्ट आईफोन पर अपने पैसे खर्च करते हैं। लेकिन बिलीव मी इन सब मटेरियलिस्टिक चीज़ों की खुशी कुछ हफ़्ते या कुछ महीनों से ज़्यादा टिकती नहीं है। एक ट्रू हैप्पीनेस की बात करी जाए तो वो आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ Financial Freedom ही दिलवा सकती है। और वो कैसे? आइए एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लो कि एक तरफ़ आप हो और एक तरफ़ है आपका फ्रेंड। आप दोनों एक कॉर्पोरेट जॉब करते हो एंड आप दोनों की मंथली सैलरी है ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़। अब आपका दोस्त क्या करता है कि ईएमआई पर एक्सपेंसिव वॉचेस और ब्रांडेड स्मार्टफोन्स परचेज कर लेता है, जिसकी वजह से उसकी आधी सैलरी तो इनकी ईएमआई पे करने में चली जाती है और जो बचती है उसका भी एक मेजर पार्ट वो वीकेंड्स में पार्टी करने में उड़ा देता है। एंड हेंस मंथ एंड तक उसके पास ज़ीरो सेविंग्स होती हैं और उसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है कि वो किस रॉन्ग ट्रैक पर है। उसका मानना है कि खुशी इन्हीं सब चीज़ों से मिलती है। वहीं दूसरी तरफ़ आपका माइंडसेट कुछ डिफरेंट है। आपका गोल अर्ली Financial Freedom का है, इसलिए आप वही ओल्ड स्मार्टफ़ोन यूज़ कर रहे हो जो आपने कुछ साल पहले परचेज किया था। एंड क्योंकि वो अभी वर्किंग कंडीशन में है तो आपको किसी नए स्मार्टफ़ोन की नीड हाल फ़िलहाल में लगती भी नहीं। आप अपने फिजूल के एक्सपेंसेस को कट करने की पूरी कोशिश करते हो। ऐसा नहीं है कि आप लाइफ को एंजॉय नहीं करते। आप भी मंथ में एक बार पार्टी करते हो और समटाइम्स पहाड़ों में ट्रैवल भी करते हो, लेकिन हमेशा बजट बनाकर। सो अपनी बेसिक मंथली नीड्स को पूरा करने के बाद और अपने एक्सपेंसेस ऑन चेक रखने के बाद आपके पास मंथली सेवन थाउज़ेंड रुपए सेव हो जाते हैं, जिनकी कि आप मंथली एसआईपी स्टार्ट कर देते हो एक ऐसे एसेट में जहाँ से आपको फिफ्टीन परसेंट के एनुअलाइज्ड रिटर्न्स मिलते हैं। सो फास्ट फॉरवर्ड अब सीधा 20 साल आगे चलते हैं एंड देखते हैं कि आप दोनों की फाइनेंशियल कंडीशन आखिर अब कैसी है। एंड ऑल्सो आप दोनों में से कौन ज़्यादा सेटिस्फाइड है अपनी लाइफ से। तो जैसे कि आपका दोस्त फ्यूचर के लिए कोई सेविंग और इन्वेस्टिंग नहीं करता था, इसलिए वो आज भी मजबूर है पेचेक टू पेचेक जीने के लिए। He hates his job still उसे करते रहना उसकी मजबूरी है बिकॉज़ अब उसके ऊपर फैमिली और बच्चों की भी जिम्मेवारी है। सो यू कैन इमेजिन कि उसकी सिचुएशन कैसी है। वहीं दूसरी तरफ़ आप हर महीने सेवन थाउज़ेंड रुपए सेव करते थे और उन्हें इन्वेस्ट करते थे एक ऐसे एसेट में जहाँ से आपको पंद्रह परसेंट के कंपाउंडेड एनुअल रिटर्न्स मिल रहे थे। इसीलिए बीस साल बाद अब आपकी नेटवर्थ वन करोड़ प्लस की हो चुकी है। आप अपनी पहले वाली स्ट्रेसफुल कॉर्पोरेट जॉब से रिजाइन कर चुके हो और अब आप सिर्फ़ वही काम करते हो जिसमें आपका सबसे ज़्यादा मन लगता है, जिसे करना आप सच में एंजॉय करते हो। आप ट्रैवल करते हो, फैमिली के साथ वेकेशन पे जाते हो, बिना अपने खर्चों की चिंता किए। इन शॉर्ट आप अपनी ड्रीम लाइफ जी रहे हो और यही है दोस्तों रियल Financial Freedom. लेकिन अब यहाँ कुछ लोग कहेंगे कि बोलना तो बहुत आसान होता है कि ऐसा करो या वैसा करो तो आप FINANCIALLY FREE हो जाओगे, लेकिन अगर सच में किसी ने ऐसा किया है तो बताओ। वैसे तो दोस्तों ऐसे ढेरों एग्जाम्पल्स हैं जिनमें कई ऑर्डिनरी लोगों ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करके दिखाया है in terms of wealth creation. लेकिन इन्हीं में से एक ऐसा पर्सन है जिसकी स्टोरी बहुत कम लोग जानते होंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की स्टोरी है जिसने कि 10 साल से भी कम समय में Financial Freedom अचीव कर ली और इस सॉफ्टवेयर इंजीनियर का नाम है पीट एडनी। पीट एडने एक कैनेडियन सिटीजन है जिसने कि अपनी फ़र्स्ट जॉब 21 की एज में स्टार्ट करी थी और शुरू से ही उसने अपने खर्चे कम करके अपनी सैलरी का 50 परसेंट पार्ट सेव करना शुरू कर दिया था और उन्हीं सेव किए पैसों को उसने इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करना चालू कर दिया। पीट का गोल था कि वो सैंतीस की एज तक रिटायर हो जाएँगे, लेकिन वो उससे भी पहले यानी कि सिर्फ़ तीस की ही एज में अपनी रिटायरमेंट गोल तक पहुँच गए। पीट ने यह सब उस एज में कर दिखाया जिसमें ज़्यादातर लोग अपने उन लोन्स को चुकाने में अपनी मैक्सिमम एनर्जी लगा रहे होते हैं जो कि उन्होंने अपने फालतू के शौक पूरे करने के लिए उठा रखे होते हैं। तो दोस्तों वीडियो में अब तक हमने सीखा कि क्यों Financial Freedom इतनी इंपॉर्टेंट है एंड क्यों इसको अचीव करना हम सबका गोल होना चाहिए। एंड देन हमने एक रियल लाइफ स्टोरी से ये भी जाना दैट इसे अचीव भी किया जा सकता है, ये कोई अनरियलिस्टिक थिंग नहीं है। सो दोस्तों अब मैं आगे आपको Financial Freedom को अचीव करने का सिंपल तरीका सिखाऊँगा। स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँगा कि कैसे आप बजट बनाने से लेके उन एसेट्स में इन्वेस्ट करने तक का अपना सफर तय कर सकते हो जो कि आपको FINANCIALLY FREE कर सकते हैं। एंड ऑल्सो दोस्तों जैसे कि हम हमेशा से सुनते आए हैं कि इन्वेस्टिंग करने के लिए हमें बहुत ज्यादा अनुशासन की जरूरत होती है, उसके बिना हम वेल्थ नहीं बना सकते। तो आज वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका भी बताऊँगा जिसके लिए आपको इतना ज्यादा डिसिप्लिन भी रिक्वायर्ड नहीं होगा, आपकी इन्वेस्टमेंट AUTO MODE पर होती रहेगी। एंड एज ऑलवेज ये सब हम एग्जाम्पल्स और स्टोरीज के थ्रू ही सीखेंगे। सो लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले हम बजट बनाना सीखेंगे, जिसके लिए हम एक फेमस प्रिंसिपल का यूज करेंगे which is 50-30-20 principle. इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग हम अपनी मंथली इनकम में से 50% पार्ट अपनी नीड्स यानी जरूरतों के लिए यूज करेंगे, जैसे कि घर का राशन, होम रेंट्स, घर के बिल्स एटसेट्रा के लिए यूज करेंगे। देन थर्टी परसेंट हम अपनी वांट्स यानी इच्छाओं के लिए यूज कर सकते हैं, जैसे कि नए कपड़े खरीदना, ट्रैवल करना या कोई मूवी वगैरह देखना। देन ट्वेंटी परसेंट पार्ट को हमें यूज करना है सेविंग्स और इन्वेस्टिंग के लिए to meet our financial goals. But keep in mind कि ये ट्वेंटी परसेंट सेविंग और इन्वेस्टिंग वाला पार्ट सबसे पहले अलग करना है। जैसे कि जब भी हमारी सैलरी आती है तो सबसे पहले हम सेविंग्स और इन्वेस्टिंग के लिए ट्वेंटी परसेंट पार्ट को अलग कर लेंगे, देन उसके बाद हम नीड्स और वांट्स के लिए स्पेंड करेंगे। सो, ऐसे आप अपने बजट को डिजाइन कर सकते हो। आप चाहो तो इसमें कुछ वेरिएशंस भी कर सकते हो, जैसे कि सेविंग्स वाले पार्ट को इंक्रीज कर सकते हो अपनी वांट्स को कंट्रोल करके और उस पार्ट को थोड़ा कम करके। अब हम नेक्स्ट एसेट एलोकेशन करना सीखेंगे, जिसके लिए सबसे सिंपल और इजी रूल है हंड्रेड माइनस एक्स रूल। इस रूल के अकॉर्डिंग हंड्रेड है टोटल परसेंटेज और एक्स है हमारी एज। तो अगर हम हंड्रेड में से एक्स यानी कि अपनी एज को कम करेंगे तो जो नंबर आएगा उतनी परसेंट ऑफ सेविंग हम इक्विटीज में इन्वेस्ट करेंगे, यानी कि म्यूचुअल फंड्स या फिर शेयर्स में इन्वेस्ट करेंगे, एंड बाकी का बचा हुआ हम सेफ इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी एज है 25 तो 100 माइनस 25 इक्वल होगा 75, विच मीन्स कि आप अपनी सेविंग्स का 75% इक्विटीज में इन्वेस्ट करोगे और बचा हुआ 25% आप सेफ इंस्ट्रूमेंट्स जैसे कि बॉन्ड्स, पीपीएफ्स, एफडी एटसेट्रा में इन्वेस्ट कर सकते हो। वहीं अगर आपकी एज ज्यादा है तो आप इक्विटीज में कम और सेफ इंस्ट्रूमेंट्स में ज्यादा इन्वेस्ट करोगे। जैसे कि अगर आपकी एज है 60 साल तो 100 माइनस सिक्सटी इक्वल्स 40, यानी कि इस केस में आप सिर्फ 40% इक्विटीज में इन्वेस्ट करोगे और बाकी का 60% आप सेफ इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट करोगे। सो ये था एक simple rule 100 minus X rule. तो अब बारी आती है इक्विटीज में इन्वेस्ट करने की। इक्विटीज में इन्वेस्ट करने के हमारे पास दो तरीके होते हैं। एक कि हम खुद से इंडिविजुअल स्टॉक्स पिक करें और उनका एक portfolio बनाएं, देन उनमें अपने पैसे इन्वेस्ट करें, या फिर हम एक्सपर्ट्स को हायर कर सकते हैं अपने पैसों को इन्वेस्ट करने के लिए, यानी कि म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट। तो दोस्तों अब अगर आप कंफ्यूज हो कि इन दोनों में से आपको क्या चूज करना चाहिए तो वो डिपेंड करेगा इस बात पे कि आपके पास टाइम कितना है। अगर आपके पास बहुत ज्यादा टाइम नहीं है स्टॉक्स को इंडिविजुअली एनालाइज करने का, तो सबसे बेस्ट वे तो यही होगा कि आप index funds में अपने पैसों को इन्वेस्ट कर दें, जो कि पीट एड ने भी किया करता था, जिसकी स्टोरी हमने अभी सुनी। तो अब अगर हम मान लेते हैं कि आपकी इनकम है ट्वेंटी थाउजेंड रुपए पर मंथ और आप फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी रूल के अकॉर्डिंग बजट बनाते हो, तो आपके पास every month four thousand rupees save हो जाएंगे। अब मैं फर्ज कर रहा हूं कि आपकी एज है 25 इयर्स, तो 100 माइनस एक्स रूल के हिसाब से 4000 का 75% पार्ट यानी कि 3000 रुपीस की आप index funds में एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो और बचे हुए 1000 की आप भारत बॉन्ड और सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो। और एसआईपी इसलिए क्योंकि एसआईपी एक ऑटोमेटिक प्रोसेस है, आपको बस एसआईपी का अमाउंट चूज करना होता है, किस डेट पे आप invest करना चाहते हो वो चूज करना होता है एंड that's it. Further आपको ज्यादा सोचने या ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं होती। ऑटोमेटिकली हर महीने पैसे आपके अकाउंट से कट के Invest होते रहते हैं। और ऐसा होने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इसके लिए आपको बहुत ज्यादा डिसिप्लिन रिक्वायर्ड नहीं होता। And the automatic millionaire book के ऑथर डेविड बैच का भी यही कहना है कि अगर किसी काम को करने में बहुत ज्यादा डिसिप्लिन लग रहा है तो चांसेस बहुत कम है कि आप उस काम में सक्सीड होंगे। इसीलिए एसआईपी के जरिए अपनी इन्वेस्टमेंट को AUTO MODE पर कर दो and let the power of compounding do its job. अब भारत बॉन्ड और सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की बात कर लेते हैं। ये दोनों क्या हैं और इनमें Invest करने के क्या बेनिफिट्स हैं, हम कभी डिटेल में किसी सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे because video बहुत लंबा हो जाएगा। फिलहाल जल्दी से मैं आपको इनमें Invest करना सिखा देता हूं। इनमें Invest करने के कुछ और भी तरीके हैं, लेकिन आज की वीडियो में जो मैं तरीका बताने जा रहा हूं उसके लिए आपको सबसे पहले तो एक DEMAT ACCOUNT चाहिए होगा, जिसे कि आप किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर से ओपन करवा सकते हो। इस वीडियो के लिए मैं एंजल वन के ऐप को यूज कर रहा हूं, जिसके फ्री DEMAT ACCOUNT ओपनिंग का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। अगर आप चाहो तो एंजल वन के साथ DEMAT ACCOUNT भी ओपन कर सकते हो। सो सबसे पहले तो हमें ऐप में लॉगिन करना होगा। देन लॉगिन करने के बाद हमें वॉच लिस्ट वाले सेक्शन में जाना है by clicking this watch list icon. Then यहाँ सर्च बॉक्स में हम टाइप करेंगे एसजीबी यानी कि सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड। देन एसजीबी के आगे बिना स्पेस दिए टाइप करेंगे ए यू जी ट्वेंटी एट वी। और ये इसलिए क्योंकि एसबीजी लिखने पे बहुत सारे और भी सिंबल्स आएंगे, लेकिन ये सिंबल सबसे ज्यादा लिक्विड है, यानी आपको खरीदने या बेचने में कोई परेशानी नहीं आएगी, इसलिए हम इस सिंबल को सिलेक्ट कर रहे हैं। देन इस सिंबल पे हम क्लिक करेंगे और ये वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। फिर हम इसी पे दोबारा क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन होगा। देन यहाँ पे आपको एक सेक्शन दिख रहा होगा स्टार्ट बाय इन्वेस्टिंग स्मॉल। इसके आगे जो एक्सप्लोर बटन है हमें उस पर क्लिक करना है और जैसे ही हम उस पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें कि हम स्टार्ट एसआईपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे। एंड आफ्टर डूइंग दैट अब हमारा मेन काम स्टार्ट होगा। अब यहाँ ध्यान से देखना, यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट फील्ड हैं, अमाउंट, फ्रीक्वेंसी और पीरियड। अमाउंट वाले फील्ड में हम एसआईपी के अमाउंट को फिल करेंगे, जैसे कि अगर 500 की एसआईपी हमें चालू करनी है तो 500 ऐड करेंगे। देन फ्रीक्वेंसी में ऑलरेडी मंथ सेलेक्ट है, इसे हम ऐसे ही रहने देंगे। देन पीरियड में हमें मंथ्स ऐड करने हैं कि हम कितने महीनों तक एसआईपी जारी रखना चाहते हैं। सो कोई भी एक रैंडम नंबर मैं ले लेता हूं, आप इसे चेंज भी कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आप और ज्यादा टाइम के लिए एसआईपी करना चाहते हो। देन ये सब करने के बाद नीचे यहाँ क्रिएट बास्केट वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे एंड इसे क्लिक करने के बाद एक और पेज ओपन होगा जिसमें हमें आई एक्सेप्ट वाले बॉक्स में टिक करना है और प्लेस ऑर्डर बटन प्रेस कर देना है and we are good to go. हमारी एसआईपी अब स्टार्ट हो चुकी है। इंडेक्स फंड और भारत बॉन्ड के लिए भी आप सेम ही प्रोसेस करोगे, दोनों को वॉच लिस्ट में ऐड करोगे और उसके बाद सेम प्रोसेस को रिपीट करोगे तो आप उनमें भी एसआईपी कर पाओगे। निफ्टी इंडेक्स फंड और भारत बॉन्ड ईटीएफ के सिंबल ये हैं। भारत बॉन्ड ईटीएफ वाले सिंबल्स के आगे जो ये नंबर लिखे हैं 0431 एटसेट्रा, इनका मतलब है कि ये 2031, 2025, 2023 और 2030 में मैच्योर होने वाले फंड्स हैं रिस्पेक्टिवली। वीडियो को पॉज करके आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो एंड देन प्रोसेस को स्टार्ट कर सकते हो। So that's it for today दोस्तों। आई होप कि आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर आपने वीडियो से कुछ नया सीखा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।